नॉर्मल में हो या व्रत में हो, साबूदाने के बड़े ना तो हमेशा ही खाना बहुत पसंद होते हैं, सभी को बहुत अच्छे लगते हैं। आप पहले इनका टेक्सचर देखिए, इनका क्रिस्पीनेस देखिए और ये अंदर से कितने ज़्यादा अमेजिंग माउथ वाटरिंग लग रहे हैं। ये देखिए आप इनका टेक्सचर, और बिलीव मी आप देख के ही समझ सकते हैं कि ये बहुत क्रिस्पी बने हैं। तो साबूदाने के बड़े को क्रिस्पी कैसे करें, ये मेन ट्रिक जो है ना वो वीडियो पूरा देखिएगा, आपको समझ में आएगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों के जो साबूदाने के बड़े हैं वो क्रिस्पी नहीं होते हैं, तो फ्राई करने के कुछ सेकंड बाद जो है वो सॉफ्ट हो जाते हैं। तो ये बड़े इस तरीके से आप बनाएंगे ना तो आपके बड़े भी काफ़ी देर तक क्रिस्पी रहेंगे। ये देखिए कितने ज़्यादा क्रिस्पी दिख रहे हैं। और साथ में हम बनाएंगे मज़ेदार सी व्रत में खाई जाने वाली चटनी। चलिए तो देखते हैं।
Hello everyone, welcome to Roopali's kitchen cooking and baking. और मैं हूँ रूपाली और मेरे साथ मिलकर बनाते हैं ये मज़ेदार सी recipe को। बट उससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि टाइम पे सारे नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आइए देखते हैं आज की recipe कैसे बनाते हैं।
तो इसका सबसे पहला स्टेप है साबूदानों को फुलाना पानी में, और ये सबसे मेन है। अगर आपके साबूदाने पानी में अच्छे से आपने भिगोए हैं, सही, सही तरीके से भिगोए हैं, तो आप साबूदाने से की कोई भी डिश बनाइए वो बहुत अच्छी बनेगी। तो मैंने साबूदाने लिए हैं और इसको नॉर्मल पानी से हमें दो से तीन बार, चार बार अच्छे से Wash करना है, तब तक कि जब तक Wash करना है जब तक ये सफ़ेद पानी निकलना बंद नहीं हो जाता है और पानी नॉर्मल तरीके का नहीं लगने लगता है इस तरीके का। तो ये मैंने धो लिए हैं और देखिए अब मैंने इसमें इतना पानी डाला है साबूदाने के लेवल तक का, ताकि हमारे साबूदाने जो हैं ऊपर तक अच्छे से भीगे रहें। और बहुत ओवर पानी हमें नहीं डालना है और बहुत कम भी नहीं डालना है, अदरवाइज़ ये अदरवाइज़ ये फूलेंगे नहीं। तो ये देखिए लेवल आप पानी का चेक करिए, मैंने जितने साबूदाने हैं उस लेवल तक का पानी डाला है। और अब मैं इसे ढक कर तीन से चार घंटे आपको इसे भिगो के रखना है, तभी साबूदाने बहुत अच्छे तरीके से तैयार होते हैं। अब हम बना लेते हैं सबसे पहले चटनी। तो इसके लिए मैंने लिया है एक मुट्ठी धनिया, जिसे मैंने स्टेम के साथ लिया है और इसे अच्छे से धोकर मैंने क्लीन कर लिया है। तो एक मुट्ठी धनिया, और अगर आप व्रत में मिंट लीव्स खाते हैं तो आप इसमें पुदीने के पत्ते भी डाल सकते हैं। साथ में हमने इसमें डाली है मूंगफली, दो स्पून भरकर भुनी हुई मूंगफली डाली है हमने इसमें, और तीन से चार Hari Mirch डाली है। और ये चटनी आप नॉर्मल में भी स्नैक्स के साथ बना के सर्व कर सकते हैं, बहुत अच्छी लगती है। एक इस आधा स्पून करीब हमने इसमें डाला है सेंधा नमक, जो हम व्रत में खाते हैं। और साथ में हमने इसमें डाले हैं तीन से चार स्पून के करीब दही। तो आपको इस चटनी में पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दही अपने आप में ही पतला कर देगी इस चटनी को। बेसिकली ये दही और धनिया की चटनी जो है ना बहुत अच्छी लगती है, और मार्केट में बहुत सारी जगहों पे यही चटनी सर्व की जाती है स्नैक्स के साथ। तो ये आप व्रत में ले सकते हैं और बहुत अच्छा ऑप्शन है व्रत के खाने के साथ। इस तरीके से आप चटनी सर्व करेंगे ना तो आपकी थाली भी बहुत अच्छी लगती है देखने में।
तो ये लीजिए हमारी चटनी तैयार है और साबूदाने भी बहुत अच्छे से फूल चुके हैं। देखिए मैं इस तरीके से दबा रही हूँ तो काफ़ी अच्छे से ये दब रहे हैं। इसका मतलब है हमारे साबूदाने परफेक्ट तरीके से फूले हैं। अब हमने लिए हैं यहाँ पर चार से पाँच बड़े साइज़ के आलू बॉईल किए हुए, जिसको मैंने ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट कर लिया है और इसमें हमने साबूदाने में डाल लिया है। और साथ में हमने डाली है इसमें तीन से चार Hari Mirch बारीक कटी हुई और ये है मूंगफली के दाने, भुने हुए मूंगफली के दानों को मैंने मिक्सी में डालकर हल्का सा दरदरा कर लिया है। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप स्किप करके नॉर्मल बना सकते हैं, बट इसको डालेंगे तो टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा और बड़े के अंदर क्रंचीनेस भी बहुत अच्छा आएगा। साथ में हमने इसमें डाला है एक स्पून के करीब सेंधा नमक और धनिया, बारीक बारीक काट लिया हमने धनिया को और धनिया भी डाल लिया है। ये भी ऑप्शनल है, अगर आपको धनिया खाना पसंद नहीं है या आप व्रत में नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। और इसको अच्छे से हम हाथों से मैश करके मिला लेंगे, एक बढ़िया सा डो तैयार कर लेंगे। ये देखिए अब इस तरीके से हम हाथों में Oil लगाएंगे ताकि ये चिपके ना। और इस तरीके से बड़ा सा हमने बोल लिया है, इसको रोल करते हुए इस तरीके से हाथों से दबाएंगे। कितने अच्छे से ये हो रहा है, हमारे साबूदाने बिल्कुल भी नहीं बिखर रहे हैं क्योंकि आलू की क्वांटिटी जो है हमने इसमें सही डाली है। तो अगर आपके साबूदाने सही तरीके से फूले हैं और आलू की क्वांटिटी आपने इसमें बराबर डाली हुई है तो आपके बड़े बनाने में आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। और साथ में जब आप इसे फ्राई करेंगे तो ये बहुत क्रिस्पी बनेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से मैं राउंड राउंड करके सारे टिक्कियों को तैयार कर लेती हूँ। और इस तरीके से आप इसमें चाहें तो काली मिर्च और भी जो आप खाते हैं व्रत में वो भी डाल सकते हैं। तो मैंने कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। तेल हमारा मीडियम गरम होना चाहिए, बहुत हाई नहीं होना चाहिए और लो तो नहीं होना चाहिए, अदरवाइज़ साबूदाने आपके फट सकते हैं। और इस तरीके से मीडियम गरम तेल में एक एक टिक्कियों को हम धीरे धीरे डालते जाएंगे। और एक साथ आप बहुत सारी टिक्कियाँ ना डालें, जितनी आपकी कढ़ाई में आए उतनी ही उतनी उतनी ही टिक्कियाँ आप कढ़ाई में डालें इस तरीके से। और साथ में आप धीरे धीरे इसे जब एक तरफ से ये अच्छे से थोड़ा सा ब्राउन कलर हो जाए, हल्का गुलाबी कलर में आ जाए, तब आप इसे एक एक टिक्कियों को टर्न करते हुए इस तरीके से आप सारी टिक्कियाँ पलट लीजिए। और सबसे एक टिप मैं अभी आपको दूंगी वीडियो में, आप बने रहिए कि आप साबूदाने के बड़े को कैसे काफ़ी देर तक क्रिस्पी रख सकते हैं। तो देखिए मैंने पहले इन बड़ों को अच्छे से फ्राई कर लिया है और ये काफ़ी अच्छे कलर में आ गए हैं, गुलाबी कलर में। तो मैं इन्हें अभी निकाल लेती हूँ। अभी हम इसे दोबारा फ्राई करेंगे।
ताकि ये बहुत क्रिस्पी बने। और बाहर जो लोग साबूदाने के बड़े देते हैं मार्केट में, वो भी यही टेक्निक को फॉलो करते हैं। तो पहले मैं इसे निकाल लेती हूँ और इस कढ़ाई में मैं दूसरा बैच भी फ्राई कर लेती हूँ, ताकि जब तक कि हमारा ये पहला बैच जो है हल्का सा ठंडा हो जाए, क्योंकि आपको बड़ों को निकाल कर हल्का सा पाँच से सात मिनट के लिए ठंडा करना है। इस तरीके से देखिए आपको ठंडा करना है, देन हम इसे दोबारा से फ्राई करेंगे। तो ये देखिए मैंने कढ़ाई में बहुत अच्छा सा धुआं निकलता हुआ तेल गरम करना है आपको इस तरीके से, और फिर से इन सीके हुए बड़ों को दोबारा को दोबारा से आपको इनको कढ़ाई में डालना है इस तरीके से। तो इससे क्या होगा, बड़े के ऊपर ना बहुत क्रंची लेयर आ जाएगी जो काफ़ी देर तक क्रिस्पी रखेंगी बड़ों को, और ये अंदर से भी बहुत अच्छे सिकेंगे और बहुत अमेजिंग लगे खाने में। तो आप इस तरीके से एक बार बड़ों को ट्राई करिए। ये देखिए आप कलर देख के ही समझ रहे होंगे कि ये वाकई में बहुत क्रिस्पी बने हैं। मुझे बार बार आपको बोलने की ज़रूरत ही नहीं है, आप देख के ही समझ जाएंगे कि हाँ ये बड़े अमेजिंग क्रिस्पी बने हैं। देखिए आप कितने मज़ेदार दिख रहे हैं ना। तो एक बार आप भी ये टिप फॉलो करिएगा, बड़ों को आधा फ्राई करके निकाल लीजिए, फिर उनको हल्का सा पाँच मिनट के लिए ठंडा करके दोबारा से फ्राई करिए। आपके बड़े भी इतने ही मज़ेदार क्रिस्पी अमेजिंग बनेंगे और बहुत मज़ेदार recipe है व्रत में खाए जाने के लिए। तो एक बार आप ये recipe को ट्राई करके कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये recipe कैसी लगी। और navratri में और भी ऐसी रेसिपीज़ है जो मैं अपलोड करने वाली हूँ, तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि टाइम पे सारे नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। तो ये देखिए इनकी आवाज़ सुनिए आप, है ना अमेजिंग, बहुत क्रिस्पी हैं ये और काफ़ी देर तक क्रिस्पी रहेंगे। और इनको हमने सर्व किया है मज़ेदार सी चटपटी सी चटनी के साथ। तो व्रत में भी इतना मज़ेदार खाना खाया जा सकता है और बहुत क्विक आसानी से बन जाता है। तो फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बाय।